दोस्तों जब भी आपके पास कुछ क्लाइंट आता है और उस क्लाइंट के साथ आप मिटिंग करते हैं मिटिंग करने के बाद आपका डिसाइट हो जाता है कि आपका शूट इस तारिक को है और इस तारिक को आप लोगों को शूट पर जाना है दो दिन का काम है तीन दिन का क कर दिया कि हाँ हमें इस बजेट में ही काम करवाना है वो सब होने के बाद जब काम हो जाता है और उसके बाद आपको आलबम और पेंड्राइव जब डिलेवर करना होता है उसमें बहुत प्लेट हो जाता है जैसे कि समझो कि आपने क्लाइंट को बुला कि आप हमें फोटो को सिलेक्ट करके दीजिए तो जब क्लाइंट फोटो सिलेक्शन के लिए ले जाता है या फिर आपके वहाँ पर आने के लिए आप बुलाते हैं तो शायद वह नहीं आ पाते हैं उनके पास नहीं है करबत हो जाता है या फिर उनके पास time नहीं है तो उसे च्छह मेहने चले जाते जब छे मेहने चले चैते तब Client के पास बोलने को होता है कि आपने अमें अभी तक पेंडाव या और हमारा अल्बम में नहीं दिया वो आपको बो जो खर्चा होता है मतलब जब आप शूट करके लाए तो एल्बम की प्रिंटिंग, डिजाइनिंग, इन सब का खर्चा आपको निकाल देना है, उनसे बात कर लेनी है सबसे पहले कि आप जब भी हमें सिलेक्शन करके देंगे, तो हम आपका जो एल्बम का जो खर्चा है, मतल के अंदर इंक्लूड नहीं किया है, ये खर्चा आप बाद में अगर जब अपना अल्बम बनवाएंगे, तो हमें दी देना, आपको 50% हमें डवांस देना है, बाकी का जो 25% है, वो जब हमारा काम खतम होगा, तब आपको देना है, और जब हम आपको वीडियो और सारा रो होगा कि क्लाइन को जब भी उनको टाइम मिलेगा, तो उनका आल्बम वो बनवा सकते है, यहां पर फोटोग्राफर और क्लाइन दोनों को सेटिस्फेक्शन मिले, मतलब कि दोनों की तरब से यहां पर वीडियो आएंगे कि क्लाइन को क्या करना है, फोटोग्राफर को क्या